प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा है आप सभी ठीक होंगे। तो ये हमारा हिंदी का पीरियड है और इसमें हम हमारे हिंदी के व्याकरण का पहला पाठ, इसका नाम भाषा और व्याकरण, भाषा और व्याकरण को पढ़ रहे हैं। हमने भाषा और व्याकरण नामक पाठ को तो पढ़ लिया था, अब हम उसके प्रश्नोत्तर देखते हैं। देखिए, सबसे पहले इसमें हमने क्या सीखा, इसका संक्षिप्त सार। ये भाषा की परिभाषा दे रखी है। भाषा के दो रूप, मौखिक भाषा, लिखित भाषा। भाषा के लिखने का ढंग लिपि कहलाता है और व्याकरण की परिभाषा, व्याकरण हमें भाषा को शुद्ध रूप में बोलना, लिखना व पढ़ना सिखाता है। चलिए अब अभ्यास की बात करते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। भाषा किसे कहते हैं? तो अभी हमने ऊपर देखा कि वह साधन जिसके द्वारा हम अपने भावों और विचारों का आदान प्रदान करते हैं भाषा कहलाती है। ऊपर जो अभी हमने देखा उसके हमने सीखा वाले पॉइंट में ये इसकी परिभाषा दे रखी है। फिर उसका अगला प्रश्न देखिए, लिपि किसे कहते हैं? अगला प्रश्न क्या है? लिपि किसे कहते हैं? तो ये इसका उत्तर हो गया, भाषा के लिखने का ढंग लिपि कहलाता है और हिंदी भाषा की लिपि का नाम देवनागरी है। फिर व्याकरण से आप क्या समझते हैं, इसका महत्व बताइए। तो व्याकरण वह शास्त्र जो भाषा को शुद्ध रूप में बोलने, पढ़ने व लिखने का ज्ञान कराता है, व्याकरण कहलाता है। ठीक है, ये परिभाषा उसमें दे रखी है। और इसका महत्व ये है कि व्याकरण हमें भाषा का शुद्ध रूप में बोलना, लिखना व पढ़ना सिखाता है। यह आपके भाषा का महत्व। रिक्त स्थानों की भरिए, रिक्त स्थानों को भरिए में भाषा के कितने रूप हैं? दो रूप। भाषा के रूप लिखित तथा मौखिक है। भारतीय संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त भाषाओं की संख्या बाईस है। लिखित भाषा स्थायी होती है और संस्कृत भाषा की लिपि देवनागरी है। अगले पेज के प्रश्न उत्तर देखते हैं हम। भारतीय संविधान में स्वीकृत भाषाओं के नाम लिखिए। तो ये आपको भारतीय संविधान में जितने भी स्वीकृत भाषाएं हैं, आपको जो इस वीडियो को पढ़ाया गया था उसमें सभी भाषाओं के नाम लिखे गए हैं, तो आपको उनको लिखने हैं। ठीक है ना। अब सही अथवा गलत बताइए। भाषा केवल बोली जाती है? नहीं, भाषा लिखी भी जाती है, ये गलत हो गया। भाषा द्वारा मन के भाव प्रकट किए जा सकते हैं, बिल्कुल सही। बच्चे का रोना भी भाषा का रूप है, हाँ, सांकेतिक भाषा है। लिखकर भाव प्रकट किए जा सकते हैं, हाँ। हम पढ़कर दूसरे के विचारों को ग्रहण कर सकते हैं, हाँ, ये भी सही है। चलिए निम्नलिखित चित्रों को, निम्नांकित चित्रों को देखिए तथा बताइए आप इनके लिए भाषा के कौन से रूप का प्रयोग करेंगे। तो देखिए ये है, लिखना है ना, इससे लिखा जाएगा, तो ये कौन सा रूप हो गया? ये लिखित रूप हो गया, ठीक है ना। फिर ये अगला जिसमें ये भाषण दे रहा है, मतलब न्यूज़ पढ़ रहा है, तो ये कौन सा रूप हो गया? ये भाषा का मौखिक रूप हो गया। और ये भी भाषा का मौखिक रूप है क्योंकि ये बोल रहा है।
नेताजी बोल रहे हैं। भारत तथा विश्व की पांच पांच भाषाओं के नाम लिखिए। तो ये मैंने भारत और विश्व की पांचों भाषाओं के नाम अलग अलग लिख दिए हैं, आपको इनको देखना है। हिंदी, पंजाबी, बंगला, मराठी, गुजराती, विश्व की भाषा जर्मन, रूसी, फ्रेंच, अंग्रेजी, उर्दू, ठीक है ना। तो ये आपके व्याकरण का ये पाठ खत्म हुआ। धन्यवाद।